नमस्कार गुण मोने बाल मुद्रविक्रान पर उन्होंने अने कहानिया लिखी है सर्द 19 नेव में उनको भारत सर्दारदा प्रतिश्टेत पुरुषकार पदमस्ती प्राप्त हुआ था चोरी पाठ में यसकार जेन इस पाठ के बारे में समझती देते हैं कि गरेलो नकर के प्रति लोगों के तरह तरह की भातिया भेदी हुई है अक्सर लोग गरेलो नकरों को ये ब्राद्य की कसोटी पर कसना चाहते हैं पर सभी नकर एक जेसे नहीं होते यदि हम गरेलो नकरों के गर का अंग मानकरों को साथ आत्मिय बहवार करे और हम जो खाते वो नंगरों को भी खाने को दे तो नकर के लेखा कुटने वाली समस्या ही उत्वन नहीं होती और मेसूकसा की मांगल को इस काहने के द्वारा यहीं संदेश दिया जाता है कि जो नकर गर में काम करते हैं उसको हम जैसा खाना खाते हैं उसी तरह का खाना भी उसको दिया जाना चाहिए इसके लिए उन्होंने रूख रही होते हैं सुख सांती और आनत बना रे दाजर नोकरों हम जैसे खाते हैं जैसा खाना चाहते हैं उसके नोकरों को भी उसके मन में ऐसा खाना खाना चाहिए ऐस तो उसको सबसे पहले हम जो खाना खाते हैं वो देदे पर उसके अलावा जो मिठाईया है उसके अलावा जो मावा है वो भी जो नोकरों को दे दिया जाए तो उसके मामन में विचार दे नहीं लाया जाए सकते हैं तो यसकार जैन यहीं बात हमको बताना चाहते हैं कि जो लोग नोकर को उसके गर में नोकर की तरह रखते हैं तो उसके साथ साथ उसको उसकी सेवा उसके मन के विचारों को भी मान दिया जाना चाहिए तो हम चोरी पाट की विकतवा समझती लेंगे कम्रे को सापकर जाडूंकर पुडा रखे जब इन्तु कम्रे से बहार निकला तब बरांडे में बेठी मालती का त्या कुस्की और अनाया सी चला अवे यह सोथी बेला युद याम आवे छे के नोकर सुकरे दो छे कम्रों सापकरीने जाडूंको तेना हत्मा देने बहार दिख़े त्यारी अग्रामा बेठी जे मालती छे जे घर्णी सेठाणी छे एनी नजर कुना पर जया चे एका एक एननुचे नोकर छे एना उपर एनी नजर जय चे उसने देखा कि एक हाथ में जाडूंको पर दूसरे हाथ की मुठी बंदी है और कुछ पीछे की ओर जानकुचतर आट में कभी हिए एसका में ज़िए मालती नजर एनोकर उपर जय चे दर एनोकर ना आएक आत्मा जाडूंको छे ने भीजा हाथ में मुठी ने बंद छे जाड़ी के मालती थी छुपातों होय ए पिल्व जाडूंको पताना हाथ में आणूंकर तो द्याथी पसार थाची नहीं मार्ति को लगा हो नहों कमरे से बिंदु कुछ लाया है उसने कहा बिंदु मार्ति की आवास सुने नहों वह चलता ही गया बंकि मार्ति ने देखा कि उसकी फुकार पर बिंदु की चाण में कुछ देजी आ गई है गुस्ते में भरकर उसने कहा बिंदु ओ बिंदु ठहर कहा चाता है अंने तुम केम जल्दी जल्दी चालेओ जहेँ इतना कमना था कि मिन्दु तो दोडने लगा और वह गया, वह गया, मार्तिके सन्ने की पुष्टी के लिए वह सब ताखी था उसले तेजी से साथ कहा, सुन्ते हो जी, देखो, बिंदु कुछ लिए जा रहा है जल्दी आपने शुटिवा माँची के पोताना मन्ना संदुष्ट रमारे अपने शुटर के लिए जा रहा है मांतिका चिल्लाना उसे अच्छान ही लगा और उसने चाहा की टाल दे पर मालती माले तम एक सबाटे पर वो कमरे में आ गई और गोली जड़ पर डुढ़ो देखो बिंदू मुठी में दबाई कुछ ले गया ये शुगा में नंदर भादी ना पती नाम सुचे नंदर अनने ये जारे पताना पति हेँ पूँपाडे छे तयारे assist शुगे छे पताना कमरा मा बैठा बैठा कसुख लखी रहा चो पताना मन में उठाचे के रेवाद ये तो भूँपाड़े परतु भूँपाड़े पछी मालती गसुपड मालती नती अन्य शुकर चे येना कमरा सुदी पोची जयाचे अन्य त्याजे ने पड़े उखे छे के बिंदू पतानी बुर्थी मां गसुपलेने गव चे रहा है एक हाथ में जाड़ू है दूसरा लिता है वो निंचे लड़का है उसे देखते ही माती उबद पड़ी क्यों रहे बिंदू के बच्चे में कला फाटी रही और तु रुका तक नहीं बोध हाथ में क्या ले गया था ये शुकर रहे चे के पताना पती ना कमरा सुद रहे खे बिंदू कोताना हाथ मा कशुग लेने चे दो रहे ओ छे अहीं पत्म मेला ना मतमा ये उठाचे के चन्न जवादेने माती तो लोजुँमो पाड़े चपरतु माती आती कई जो प्रेम हती नै ना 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 सुगा चे जे कल पोधे लखी रहे ओ छे कलमने बादियों पर मुगे छे अधरे जटपटों को ठाया चाने जेवो कमरानी बहार भीजे उत्रे छे त्यारे ए सुजुवा छे के बिंदू पोधे खातमा जाड़ो रे केत्रे टोपली लाईने पोधे दरवाजा नी अंदर प्रवेश करा चे अधरे माती ने तरतास के छे के सुगे तन बिंदू का चेहरा ख़ब बोला कुछ नहीं बिबी जी जुठा कहींगा क्योरे तेरे हाथ में कुछ नहीं जा तो मेरे फुकार ने पद फिर तु रुकातो नहीं माती ने रोजपुरोग स्वर में पूछाये तो के चेक तु तु तारा हाथ मा लेने शुज जातो तो तो कुछ नहीं तु पसे हुम भुमो पाड़तो हो तो तेरे तु तु पिदू से बोला नहीं जा रहा था। कहें तु क्या तु है तुम धनता नागे बडा बोला गब्राओ नहीं सच बताओ की क्या ले गए ते। सच बाबुजी मेरे हाद में जाड़ू की और खुडा हाथ इस बिमानी के उपर गद छोड़ रखा तो इसलिए की चीज उठा उठार कर ले गया और उपर से जूठ बोलता है यह सुझा मा उचे अवे अवे नंदाने ने पुछी रहा छे के मिदुदु तारा हात्मा सुले ने जेतू हद तेरे उखे छे के ना मारा हात्मा कसू पड़ नहीं तो पूलिश ने तमे आपी का यहां तमारे कहा वात आपीछे के लाटके तेव कही और भातों से हुझा भुद दो अफेर के बीवार करने से के शारा बेपल नहीं प्रिंदो को उतने प्यार से समझाय और बुटा उन्हें तुमसे कुछ कहूंगा नहीं फिक फिक बताओ कि क्या ले गए थे कि तो बिद्दू गब्राया सा होया सा जन्तिकी और देखता रहा और नंदन का बहुंद आकरफ वार तो उसने इतना ही कहां मैंने पूछ लिया या वे नंदन सुकर अचे ने प्रेम थी सम्द्यावा अच्छा ने उले छे का आपने जो बिद्दू पहले तो बिद्दू पर भुषोपण करी सुन्नाई तने चे ले दूओ ये तो साथ जो बोली जा आटमातो केवा पच्छी बिद्दो ये उसके छे कहां मैं कसो कली थू ठादू नंदन फिर भी खीजा ननी एले के नंदने ने पर भुषो करतो नथी बोला अ बिद्दू पहले तो कुछ ठीटका अनंतर मुझ का चुपचाप आगी हो लिया नंदर हम आदिने वह जगह देखी पर कुछ दीखा नहीं नंदर ने कहां बिद्दू यो हेरात करने से क्या होगा बतारत्यों नहीं देथा कि क्या लाया था या शो कैछे कि ये जगिया है क बिद्दू के होट खुले जैसे कुछ काना चाना हो उपर खिर्ग बन हो थोड़ी वार माटे तो ये बिद्दू जाने के बधूच कई देवानों बय एम पोता ना मुझ खोले छे बरा दुपरिधी जूख थाई जा चेना मनमा पां डढ़ाशे के जो हूँ एमने बधू जणाई देश तो कदा जेमने बर्बाधी गाटे भुट से तो आ तो मारा उपर दूस्टो था सेटले बिद्दू एमने कसो पड़ जणावतो नदू हाँ कहो रुट्यो क्या कहें नंदाने सान्ट सुख से कहा बाबुजी बिद्दू फिर जो साबास कहो कहो बाबुजी पर दूसी मेवाने जे पड़ी थी, मैं उठा दाया, बिद्दू कहतो गाया पर तेस सेवा अनुभा कर रहा हो की दुनिया का जाने कितना गहराबाब बुजी उसने करणडाना, नंदाने सु कहें छे के बिद्दू कसो केवा जाये छे बरान नो कई सकतो ना ती देखो ना में खई लिदो छे परांतो ये मिदुना मनमदों जाड़े के एदे खड़ी मदी मोटी जोरी पैसा दे सोनाने जोरी करी लिदी पर एदे ना मनमा गुणवदों डर लागे छे मैं काती थी ना माती बोलो की कि अब कुछ नो कुछ लेज जरूर आया है देखा मेरी बास सच निकली ना मेवाता तुमने क्या किया दे खा दे इतने चली बिदु जुठ मत बोलो सच बता दो इधर ठेक दिक नंदत और माती ने देखा कि इसकी बताए जगल पर फोड़े से क किसमी से पड़ी थे नंदन ने बिन्दु के कंदे पर हाथ रखा और कहा मेरे साथ आओ बिन्दु चुपचा माली के साथ चल्दिया नंदन उससे लेकर कबरे की ओर गया माती ने कहा आज इसने मेवादी है कल को ओर पुछ उठा ले जाएगा एक पार चुन यहत पपी तो कि निल नंदन नंदन नं बिन्दु बजन चल्दिया था चल्दिया नंदन जाख बोड़ा हाथ ना माज़ इस लेकर बिन्दु के साथ मोड़ा फिर जिलेकर को जाएगे पर हाथ बिन्दड आमा जेकली भी बस्तु पड़े दी असे एनों हाथ जोरी करता क्यारेपण रुख से ना येटा कि एक उखत आदर तो पड़ी जा ए आदर क्यारेपण रुख से ना थी नंदर ने पत्नी की बाद सुनी अंसुनी कर दी बिंदी को साथ लेकर कबरे में काया और कंस्तर खोल कर उसने एक मुठी मेवा उसके साथ में देते हुए बुला बिंदो लोग खावा और शुकराचे फतना कबरा तरह खाई जेने अईया सुकराचे थोड़ो गणों मेवो येने आप आईच्वा ने शुकराचे के ले दुखवे येने खाई जा पतिके इस नर्मी में वेवार में माती आ खोल्बला हो गई आ खोल्बला हो जाना येना परिक्सा मां हुम्हावरा तरीके पूछाए सके पेके घूबल दुख्सा आ ना इडले येना पतिकोरे वेवाई गणी पतिकुष्से थाचे के एक तो इने चोरी करिया ने तमे परिंद के नेसु आपो खावानू आपो खो बोली एसे ही तो लोका मिगडते है उसे कुछ क ना तो दूर उसकी कुछा मत कर रहे नंदन उसकराया बोला मालती चोर बिंदू नहीं है हम है हम क्यों उसे चीज़े खाय तो उसको नहीं मिलती इसी से नो चोरी की भावना को जर्म मिलता है हम लोग रोज मेवा खाते है एक दिन इस विचारे का मन चल गया और थोड़ी सी देली तो क्या हो गया अवे यह सुके छे के मातियम ना पर पुर से थाय छे त्यारी अहीं नंदन मालती ने सम्झावा चे कि चोर्तकों नाथी नंदन चोर नाथी पर चोर्तकों छे आपने छिये के जो जे नोकर छे एना मतमा आवी बस्तू खावा ने उच्छा था एवी आपने पर शुकाव ठावी जो ये पर जो आपने दक जो आपने दक घर चे तो तो धुरी गणी तेने पर अपफ्री जो ये मेकाप करते के कोछ हो गया बाद मेवां की नहीं ये नियत की जो जो दो नाथी के कप्रोपड थोई गयो बात सेने नाथी मेवादी नाथी परा तो एने नचर नी छे जो एक बात नचर भगड़ी तो ए रोज हाथ करवानों रूसे नहीं इसका जी चला तो मांग लेता मेन देती तक कहता गर में पट्चासों सुझे रेती है यो तो जीस पर मनाएगा उठा कर दे जाएगा और यह ती नहीं होना है वह न करेगा तो कुछ करवाओ यह सुग्या ना पाले चुझो जो ए मारा दोले माव मांगी हो तो हुँ एने आप खरी जो हुए ने ना पाड़ी नहीं परांतो जो आपड़ा गर्मा पच्चासों वस्तों पड़ी हो तो एनी जो नियत बगड़े तो एक में यह बंदीज वस्तों ने उठाएने नहीं ज़से अने जो एक अरसे नहीं तो तमें तमारा हाँ खेने कराव सुझे मांगी यह पर नाराज बने की नहीं है सोचने की है जब तक सब कीज़ों उसके नहीं में दी चोरी बंद नहीं हो सकती चोरी अच्छी नहीं है पर आज की स्थिती बढ़ी लाचारी की हो गई है नंदर ने समझाते हुए कहा देखने ना एक नहीं बिदू गर्मे से ट्रंप ठाकर इतना कहकर मांदी रोशे में चले गई और नंदर उना अपनी खुर्सी पर आख मेठा पर मन उसका दुसरी रिशा में चल रहा था थोड़ी देर वह सोचता रहा फिर उसने इकचारों को समेटा और लेक उडा करने में लग गया लेक उडा हुआ तो कापी देर बोचुकी फिर उसने इकचारों को समेट वह उठा और सिधार उसे में पहुचा देखता क्या है कि मांदी सिर पर चट्नी किस रही है नंदर ने कहा बिंदु कहा है मैं कहा जानू तुम जानो और तुम्हारा नदला बिंदु जाने उसे निकाल दिया निकालने वाजी में कुर होती कब से नहीं है तभी चला गया था नंदा थोड़ा हिराने में पड़ा माल्दी पुना कहा तुम यहां से नोकरों को जानते नहीं अपने गर में भी उसका हाथ उठता नहीं कुंदन के यहां इतना अनाद बरा नहीं फिर भी एक हीन आक बच गई तो काका के यहां से गेहु पות गेहु skyले हिलिया नंदन जाता है कि बहसका अरफ नहीं उसके बात आगे नहीं बढ़ायों तो धिया उठाका स्नान करने चला गया स्नान करने के ये बाग उसने भुचन किया आवे नंतन था पोज चे छे ने नंदन या ती ने शुके छे के बिंदु क्या छे घणामदा समय थेक्व琴 ए गर्मा देखातू न थी ते रेट मार्तियने जवाबाप्ते छे के बिंदु क्या छे मने खबर न तुमू एने गर्मा थे निकाड़नार कोण गड़ी बाते बन्दे उत्यां मज्चेसु थाचे चगड़ू थाचे के नंदन अवे पुचारे चे के मार्ती जोडे मार्था कुड करवाना कोई प्रस्ण न तियान एक्सु करे चे ए नावा माटे जदो रचे न स्तान करे ने पाच्छो आवे चे त्यार इक्सु करे चे के रश्णामा वीसी ने पुचन पन करे चे दो पर भीटियो साम हो गया फिर भी जब इन्दुना लोटा तो मार्ती के मनको अच्छा नहीं लगा चोके में अभी बिंदुगा खाना पड़ा खाने खाने फपड थही जाए चे आने बिंदु गरत खरे आपतो नकी अने अवे मातिना मनमा चिंदाग साय छे के बिंदु क्या गयो जूठ बोला तो क्या आखी बालक खीतों है वे चरा भूखा जाने कहां पठत रहा होगा अवे मात्ती एक वार तो गुस्सो करी लिदो पर मात्ती ना मनमा सुथाई छे अववे लिदू माटे ना मनमा चिंता जूठ बोली गया तो एमा सुथाई गव यह जाने सुथे यह तो बाड़ा कर खीतों कई पर कमरे से बाहर आकर मात्ती ने मिन्दू को देखा फिर बगीचे का एक चकर लगा कि कहीं पेड़ के निचे पड़ा सोन रहा है फर हिंदू वहां कहा था जो मिन्दा मात्ती आकर पलंग पर बढ़ गई और अपने को कोशने लगी कि जरासी बात को इतना तो जो निया थोड़ी सी मेवा दे ले गया था तो क्या गजम्भू काया था मात्ती शुकरेचे के बहार जाचे और अंदर आवचे बिन्दुने जोवा माटे परांत बिन्दु बपोड थेई गया तो ब्रद सम्वेविदी गयो उख्छे दा पणे घरे आपतो न त्यावे आईया मार्किना मानमा चिन्दा था चे के बिन्दु गयो तो क्या करयो मात्ती शुकरेचे के बिन्दु को देखा है क्या बिन्दु बिन्दु को देखा है क्या मात्ती शुकरेचे के बिन्दु कुंदर बिन्दु को देखा है क्या बिन्दु को देखा है मात्ती शुकरेचे के बिन्दु को देखा बिन्दु को देखा है क्या बिन्दु को देखा है नन्दन ने कहा, कि वहाँ क्या कर रहा था बिंदू जोग श्रहां, मैं फुच्टा היום, वहाँ क्या कर रहा था फिर जोग, अरे बोलता क्यों नहीं, मुँझ में जबान मभानी है बिंदू की आखें ढब ढब आया निसु का छे कि नन्दन ने प्रस्ण पूछे छे के तुँ नानिसर की पूठी मा तया जेने सु करतो हाथ अबरन भिल्दु जवाब आपतो न थी मान्दी ने कहा इसका पागलपन देखो सबेरें से कुछ नहीं खाया और उखा प्यासा वहाँ पड़ा है चल खाना खाना नन्दने कुछ करने से पले ब उसे चोके में लेगई और स्वयं करोस कर उसे खिलाने लगी बोली बन भेट खाले भुखा मत रहनाने माती सुके छे के नो पागलपन तमे जो कि सवान्वेने कसो पड़ खादू न थे अने सवान्वेने पाड़ियोंने खावानों पर खादू न थे अनने माती सुकरे छे के पोते नन्दन एने सुकरे छे के पोते रशलामा त्य जाए छे अने फोते न हाथे जेने खावानू पीर से चैने सुखे छे के तुँ पेट बरी ने खई ले तु बुख्यों रईस नाइड नंदर ने पत्नी की बास सुनी और एक प्रसंता बरी मुस्कुराट उसके चिंदे पर जोड गई अने सुखरे छे के अयों अमालती पुदाना नोकर बिंदुने प्रेम करे छे अने सल प्रसंता बरिवे ठास्य पुदाने पत्नी तरो आपेट छे ले आपाट मा यसपा जे लापण ने उखे छे के चोरी करवानों प्रस्न क्यारे नोकरों ना मनमा उद्वन थाय छे के ज्यारे इमने पुदे जे हड़े छे इना काता कई अलगत ज्यारे पुदे ना काम करले दो आपने नोकरों साथे इवो वेवा राको जे चारों वेवा राको जोए के जी आपने खिये छे ए वस्तु जो थोड़ी गणी इमने आपिये तो क्यारे पन तोरी करवानों प्रस्न उद्वन नाई और आपने पाट सोड पूर्णा था छे दरे के दरे किद्यार के पाट सोड चोरी इपाटनों स्वाध्य लगवा नो रेसे पंदर भी कावी में एना मट्री नजी चलाएगे तमारा अभ्यास करमा ना थिये पे चोल्द कची डायरेक्ट तमारे सुर्मों बाठ लखमानों रेसे अस्तू